Hello everyone, welcome to my channel and friends जो आज मैं आपको रेमडी शेयर करने वाली हूँ वो आपके पालर का पैसा तो बचाएगी साथ ही साथ आपको इंस्टेंटली ग्लो भी करेगी ये आपकी स्किन को वाइट और ब्राइटनी मनाएगा और निखार दीगा ये दूद के तरह आपको वाइट कर देगा आपकी स्किन को और आपको एक निउग ग्लो देगा फ्रेंट्स कहीं भी आप पाटी में जाने से पहले अपने को एक अट्रेक्टिव बनाना चाहते हैं तो आप इस होम रेमडी को शेयर कीजिए ये आपके लिए काफी हेलफफुल होगा और आपको कुछ मिंटों में पालर जैसा निखार देगा तो आएए फ्रेंट्स इस वीडियो को देख लेते हैं फ्रेंट्स वन टेबल स्पून हम लेंगे फेरम लवली आपके इसकिन को वाइट और ब्राइटिंग मिनाएगा और आपको एक अच्छा सा निखार देगा और फ्रेंट्स इस तू टेबल स्पून डालेंगे हम इसमें लेमन का जूष फ्रेंट्स लेमन में नैचुरल ब्रीज और वाइटिंग प्रापर्टिस होती है जिनकी वज़एसे आपकी इसकिन लाइट और वाइटिंग हो जाती है अगर आप रोजाना लेमन को अपने फेस पे अपलाई करते हैं तो यह आपकी फेस को पर्मनेंटली लाइट कर देगा और आपके फेस को वाइटनिंग में हेल्प करेगा थर्ड चीज जो हम लेंगे वो है हमारा चावल का आटा जिनके पास चावल का आटा नहीं है वो वो milk powder भी उज़ कर सकता है या फिर इसे इसके भी कर सकता है 1 टेबल स्पून लेंगे हम इसमें चावल का आटा अब फ्रेंड इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे जब हम इसे मिक्स करेंगे तो ये कुछ इस तरीके का पेस्ट नजर आएगा आप देख सकते हैं तक ये पिरेंगे जब तक ये प्रॉबर्ली मिक्स ना हो जाए फ्रेंट ये मास्क आपके स्किन को वाइट और ब्राइपनी बनाएगा और अलग सा निखार दीगा अब ये रेडियाय में हमें अप्लाइ करने के लिए और फ्रेंट जब ये ड्राइ हो जाए तो इसे वह भी आप टूशु पेपर की हेल्प इसे रिमॉफ कर दें अब फ्रेंट जब आप इसे रिमॉफ करने तो इसे डारेक्टी ऐसी वह ना करें ये पेस्ट अटाने के बाद आप इसको भी दो से तीर मिनन तक अपने थेस पे ऐसी रहने देंगे और उसके बाद आप इसे वह करेंगे है नाव मैंने यह वाश कर लिया एँ आप दोनों में डिफरेंटास देख सकते मेरे दोनों हातों में यह कितनी जल्दी इंस्टेंटलि ग्लो देंग आपके हैं तो सोची है है आपके चहरे पे कितना ग्लों को दे सकता है तो जिने अमेरजेंसी में अपने फेस को वाइटनिंग और ग्लोइंग करना है तो वो इसन उसके को ट्राइ कर सकता है यह आपको इंस्टेंटल बहुत जाधा गुड़ा बना देगा और आप देख सकते हैं मेरे दोनों हातों में कितना डिफ्रेंस आ गया है छेशिंग एंग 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 लगा मैं आपको अब छाओं और एंग प्रेंस आग आइए थे लिए प्सक्ते बाइश आगा है तो प्लाइन भी प्हांद में अरे एंग इंग डूग में रहता गींडारा ने ब्ली